हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपका 17 अक्टूबर 2024 का complete current affair with static GK and fact, जिसमें मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो भी करंट अफेयर होगा वो भी हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे और मैं आपको बताता भी जाऊंगा कि कौन सा करंट अफेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और उसमें उससे रिलेटेड जो इफेक्ट होंगे, स्टैटिक जीके होगा, वो भी हम साथ में डिस्कस करेंगे। ओके, तो देखिए, जैसा कि आपको पता है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम अपना जो पिछला हमारा करंट अफेयर होता है उसका एक बार क्विक रिवीजन करते हैं। ओके, तो देखिए सबसे पहले आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि 8000 मीटर से अधिक ऊंची सभी 14 चोटियों पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं आपके नीमा रिंजी शेरपा। ओके, इसके बाद सेकंड आपका भारतीय सेना ने अपना पहला ओवरहोल्ड टैंक पेश किया, इसका नाम था टी नाइन्टी भीष्म। और हाल ही में आपके नोएल टाटा को टाटा ट्रस्ट का नया अध्यक्ष बनाया गया है। इसके बाद मोहम्मद सिराज को देखें तो मोहम्मद सिराज को हाल ही में तेलंगाना सरकार ने अपना डीएसपी नियुक्त किया है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये हमारे भारत देश की चौदहवीं महारत्न कंपनी बनने की इसको मंजूरी मिल चुकी है। फिर आप देखेंगे उत्तर कोरिया, तो हाल ही में उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच में डिस्प्यूट हो गया है, इनके बीच में संबंध थे वो सब खत्म हो चुके हैं। इसके बाद है आपका सरस आजीविका मेला जो कि 13 अक्टूबर को हुआ, ये हुआ आपके गुरुग्राम में। प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व गठिया दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आपका 12 अक्टूबर को। हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में सीट देने से इनकार कर दिया? इसका राइट आंसर होगा आपका सऊदी अरब। एंड इस किसने इजराइल के साथ राजनयिक संबंध तोड़ने की घोषणा की है? तो ये है आपका निकारागुआ। ओके, तो अब देखिए चलते हैं हम अपने आज के फर्स्ट क्वेश्चन पर। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ने हमारा हाल ही में विश्व खाद्य दिवस आपका कब मनाया गया? तो ये मनाया जाता है आपका 16 अक्टूबर के दिन, हर साल आपका 16 अक्टूबर के दिन इसको मनाया जाता है। अब देखिए विश्व खाद्य दिवस को देखें तो इसकी स्थापना आपकी की थी एफ ए ओ ने की थी। इसका जिसका फुल फॉर्म होता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसने 1979 में इस दिवस की स्थापना की थी। अब बात करें एफ ए ओ की, तो इस रिलेटेड बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि इसकी स्थापना आपकी हुई थी 16 अक्टूबर 16 अक्टूबर 1900 आपकी 1945 के दिन इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो मुख्यालय है वो आपका इटली रोम में है, है ना। इटली रोम में क्या है इसका मुख्यालय, मतलब एफ ए ओ इसका फुल फॉर्म होता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। की स्थापना की गई थी 16 अक्टूबर 1945 को, मुख्यालय है रोम इटली में। ओके, है ना। अब चलते हैं इस रिलेटेड कुछ फैक्ट पर।
विश्व खाद्य दिवस अच्छे पोषण, अच्छे भोजन और पोषण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। इस दिन की स्थापना 1979 में, जैसे कि मैंने बताया था, एफ ए ओ के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। अच्छा, इसका जो थीम था इस बार का, इस बार का थीम था बेहतर जीवन और बेहतर भविष्य के लिए खाद्य पदार्थों का अधिकार। ओके, है ना। अब देखिए इसमें हमने अ-, अभी तक जो भी इम्पोर्टेंट डेज आपके हुए हैं वो सब इसमें मैंने मेंशन किए हैं। जैसे कि 1 अक्टूबर को आपका मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस, 2 अक्टूबर को मनाया जाता है गांधी जयंती, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, लाल बहादुर शास्त्री की जी की आपकी जयंती। 4 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व पशु दिवस, 5 अक्टूबर को मनाया मनाया जाता है विश्व शिक्षक दिवस, 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस, 8 अक्टूबर को विश्व वायुसेना दिवस एंड 9 अक्टूबर को मनाया जाता है आपका विश्व डाक दिवस और 10 अक्टूबर को आपका राष्ट्रीय डाक दिवस और विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है। 11 अक्टूबर को मनाया जाता है आपका अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, 13 अक्टूबर को मनाया मनाया जाता है प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण और अंतर्राष्ट्रीय दिवस एंड 14 अक्टूबर को मनाया जाता है आपका विश्व मानक दिवस। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सेकंड क्वेश्चन है कि 2024 में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से किसे चुना गया? मतलब 2024 का इकोनॉमिक्स का Nobel peace prize, Nobel prize आपको किसको दिया गया? तो ए आपका दिया गया है डेरोन को भी दिया गया है, साइमन को भी दिया गया है और जेम्स को भी दिया गया। मतलब इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी चारों लोगों को ये आपका प्राइज दिया गया है। ओके, अब देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट हम देख लेते हैं। तो देखिए Royal Swedish Academy of Sciences Stockholm Sweden ने अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में आर्थिक विज्ञान में 2024 में रिस्क बैक पुरस्कार के लिए डेरोन, साइमन और जेम्स रॉबिन्सन को चुना है। मतलब तीन लोगों को इसका पुरस्कार दिया गया। इन तीन अर्थशास्त्रियों को उनके उस अग्रणी अध्ययन के लिए चुना गया है जिसमें दिखाया गया है कि कैसे उपनिवेशवादियों द्वारा गुलाम देशों में शुरू की गई राजनीतिक और आर्थिक प्रणालियां यह निर्धारित कर सकती हैं कि वह गुलाम देश आजादी के बाद आज अमीर या गरीब है। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पहली बार 1969 में डायनामाइट के आविष्कार के लिए अल्फ्रेड नोबेल को दिया गया था, अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया गया था। ओके, तो ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट भी हो जाएगा यहाँ पर। अब देखिए अब वो भी आपके नोबेल प्राइज दिए गए हैं जिस जिस कैटेगरी में, वो सब मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं। देखिए चिकित्सा के लिए आपका 2024 में किसको दिया है, विक्टर को दिया है और गैरी को दिया है। फिजिक्स की बात करें तो हॉप फील्ड को दिया है, जेफरी को दिया है आपका जेफरी हिल्टन को। केमिस्ट्री की बात करें तो आपका डेविड को दिया है, डेमिस को दिया है, जंपर को दिया है। शांति की बात करें, पीस का, पीस में बात करें तो जापानी संगठन है आपका नियॉन हिडानकियो को दिया गया है, एक, एक जापानी संगठन है। साहित्य का दिया गया है दक्षिण कोरिया की लेखा हांग हान कॉन को, ये दिया गया हान कॉन को। ओके, है ना।
ओके, तो इससे रिलेटेड यदि आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और आप सभी लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और साथ ही कमेंट भी किया आ, आ, कर, कर दिया करें, ताकि क्योंकि आपके कमेंट से हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि आ, और हमें थोड़ा सा अच्छा भी लगता है ना। ओके, अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सितंबर 2024 के लिए ICC player of the month किसे चुना गया? तो देखिए ICC player of the month दो कैटेगरी में दिया जाता है आपका, एक हो गया मेल और फीमेल में। तो मेल कैटेगरी का जो दिया गया है वो दिया गया, दिया गया आपका कॉमेंडू मेंडिस को, एंड फीमेल कैटेगरी का जो आपका दिया गया वो दिया गया टैमी ब्यूमोंट्स को। ओके, अब चलिए इससे रिलेटेड कुछ हम इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। तो देखिए आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल होता है। इसकी स्थापना आपकी 1909 में की, की गई थी, 1909 में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय इसका आपका दुबई में है। अध्यक्ष वर्तमान में आपके ग्रेग बर्कले हैं जो कि न्यूजीलैंड के हैं, लेकिन नेक्स्ट इसके अध्यक्ष जल्दी ही बनने वाले हैं आपके अमित शाह के लड़के जय शाह। ओके, जय शाह को इसका अध्यक्ष बनाया जाए जल्दी। And ICC men's world cup 2023 का की हम बात करें तो इसका आयोजन आपका अहमदाबाद गुजरात में हुआ था, संस्करण ए तेरहवा था। ठीक है, महिला एशिया कप 2024 का आयोजन आपको पता है श्रीलंका में हुआ था, विजेता श्रीलंका था, उपविजेता भारत था। अब इसे और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं हम। तो आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर है आपकी डायना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिसेंटली अभी जो एमटीएस का एग्जाम हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ओके, अब देखिए आपका men's T twenty world cup winner जो है इंडिया है। Men's T twenty world cup में जो विनर था इंडिया था, होस्टेड इसको होस्ट किया गया था यूएसए और वेस्ट इंडीज के द्वारा। Women's T twenty world cup जो आपका यूएई में, में हुआ था। एंड वुमेन्स एशियन कप 2024 का विनर श्रीलंका था, होस्टेड भी आपका श्रीलंका ही था। ओके, है ना। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पार्थ प्रतिमन सेन गुप्ता को किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में हाल ही में नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बंधन बैंक, मतलब उनको बंधन बैंक का हाल ही में एमडी और सीईओ बनाया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं एचडीएफसी बैंक, तो इसका मुख्यालय आपका मुंबई में है, मुंबई में इसका मुख्यालय है। और हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने लक्षद्वीप में अपनी न्यू ब्रांच ओपन करने वाला है, पहला बैंक है। ओके, है ना, मतलब प्राइवेट सेक्टर में लक्षद्वीप में पहली बैंक स्थापित करने वाला जो फर्स्ट बैंक है वो आपका एचडीएफसी बैंक है। एसबीआई की बात करें तो इसका मुख्यालय भी आपका मुंबई में ही है और हाल ही में आपका सी एस शेट्टी जो है इसके आपके चेयरमैन है। ओके, और आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो इसका मुख्यालय भी आपका मुंबई में है और संदीप बख्शी, संदीप बख्शी जो है इसके आपके चेयरमैन है। ओके, है ना। अब चलते हैं सिर्फ कोई फैक्ट पे, तो देखेंगे भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने पार्थ प्रतिमन सेनगुप्ता को तीन वर्ष की अवधि के लिए, इसको आप नोट कर सकते हैं कितने समय के लिए, है ना, तो तीन वर्ष की अवधि के लिए बंधन बैंक के प्रबंधन निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में मंजूरी दी है।
वह संस्थापक एमडी और सीईओ चंद्रशेखर घोष की जगह लेंगे। उन्होंने 9 जुलाई 2024 को इस्तीफा दे दिया था। बंधन बैंक के बारे में देखते हैं तो बंधन बैंक की स्थापना 2001 में की गई थी। मुख्यालय इसका कोलकाता में, संस्थापक थे चंद्रशेखर घोष। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका राइट आंसर होगा रतन टाटा। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, रतन टाटा के नाम पर इसका नाम रखा गया है। अब चलते हैं इस रिलेटेड कोई फैक्ट पे। तो महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर रतन टाटा महाराष्ट्र राज्य स्किल यूनिवर्सिटी कर दिया है। टाटा ग्रुप के चेयरमैन रहे रतन टाटा 9 अक्टूबर को उनका निधन हो गया है। महाराष्ट्र सरकार ने पद्म विभूषण रतन टाटा के सम्मान में यूनिवर्सिटी का नाम बदल बदल दिया है। महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट को रोजगार के लिए स्किल डेवलपमेंट का कोर्स कराया जाता है। इसमें मतलब स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो कोर्स होते हैं वो इसमें कराए जाते हैं। सत्रह एकड़ में फैली है यूनिवर्सिटी, महाराष्ट्र के पनवेल में स्थित है। यह महाराष्ट्र की पहली स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी है। ओके, अब देखिए मैं रतन टाटा के बारे में कुछ फैक्ट बात कर, मैं कह रहा हूँ आप देखेंगे कि इस बार जो भी आपके अपकमिंग एग्जाम होंगे उसमें आपको रतन टाटा से एक क्वेश्चन देखने के लिए जरूर मिलेगा, है ना। तो ये आपको पता होना चाहिए कि पद्म विभूषण उनको 2008 में दिया गया था, पद्म भूषण उनको 2000 में दिया गया था, उद्योग रत्न उनको 2023 में दिया गया था और असम वैभव आपको दिया गया था 2021 में। ओके, इसके अलावा मानद knight grade cross of the order of the British Empire उनको 2009 में दिया गया था यूनाइटेड किंगडम के द्वारा। फ्रांस सरकार ने उन्होंने 2016 में दिया था, जापान सरकार ने 2012 में दिया था, ऑस्ट्रेलिया सरकार ने 2023 में दिया था, इटली में भी 2009 में उनको अवार्ड दिया गया, 2004 में उरुग्वे सरकार ने दिया था। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड हैं, इनको आपको बहुत अच्छे से याद करना होगा। एक बार आप इसको एक बार आप देखना जरूर है ना, क्योंकि जो भी आपके अपकमिंग एग्जाम होंगे उनमें उसमें आपको इससे रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन पक्का देखने मिलेगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि केंद्र ने किस राज्य यूटी से राष्ट्रपति शासन हटा दिया? तो देखो इसका राइट आंसर होगा आपका जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर से आपका आपका राष्ट्रपति शासन को हटा दिया गया। ओके, अब बात करते हैं हम अंडमान निकोबार की। तो अंडमान निकोबार की राजधानी है आपको पता है पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर इसकी क्या है, राजधानी है। और हाल ही में आपको पता है पोर्ट ब्लेयर का नाम हाल ही में चेंज होने वाला है और उस, उसका नाम किया जाने वाला है आपका श्री विजयपुरम। मतलब इसका जो नाम बदल के किया, किया जाने वाला है आपका विजय विजयपुरम, इसका नाम चेंज होने वाला है। ओके, है ना। अब बात करते हैं दिल्ली के बारे में। तो आपको पता है दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को हटाकर आतिशी को वहाँ का सीएम आपका बनाया गया है। और हाल ही में सबसे ऊंची जो दूरबीन लगाई गई वो आपके लद्दाख में। ओके, अब इससे रिलेटेड कुछ हम फैक्ट देखते हैं। तो देखिए क्या है फैक्ट में, केंद्र ने जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन हटा दिया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने नई सरकार बनाने के लिए बहुमत का दावा किया है। विधानसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस गठबंधन ने जीत हासिल की है और 2019 में अनुच्छेद 370 और 35 ए को निरस्त करने के बाद से यह जम्मू कश्मीर में पहली निर्वाचित सरकार है और मुख्यमंत्री के रूप में उमर अब्दुल्ला को का है दूसरा कार्यकाल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उमर अब्दुल्ला बहुत इंपॉर्टेंट है अभी इस टाइम, है ना। ओके, अब देखिए हम इससे रिलेटेड कुछ करंट अफेयर देखते हैं। क्या है, भारत की पहली कैनेबिस मेडिसिन परियोजना आपके जम्मू कश्मीर में स्थापित की और जम्मू कश्मीर के भद्रवाह राजमा को जीआई टैग दिया गया। चिनाब नदी पर दुनिया की सबसे ऊँचा रेलवे ब्रिज है और श्रीनगर में स्टैचू ऑफ पीस जो कि आपका श्रीनगर में है। जल जीवन मिशन के तहत उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाला पहला शहर आपका श्रीनगर ही है। कुपवाड़ा जिले में बहुप्रतीक्षा बंगस वैली फेस्टिवल मनाया गया आपका, है ना। जम्मू कश्मीर का युवा मतदाता जागरूकता एम्बेसडर के रूप में सुरेश रैना को नियुक्त किया गया था, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर जम्मू है, उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारतीय तटरक्षक बल का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एस परमेश्वर, परमेश को। तो एस परमेश को हाल ही में आपका भारतीय तटरक्षक बल का नया प्रमुख बना गया है ना। अब बात करते हैं राजेंद्र भट्टी की, तो इनको आपको पता है कि हाल ही में इनको सी I S F का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। और अमरप्रीत सिंह की बात करें तो ये आपके इंडियन एयरफोर्स के प्रमुख हैं। और दिनेश कुमार त्रिपाठी की बात करें तो ये आपके नेवी के प्रमुख हैं। ओके, अब चलते हैं हम इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट पे। तो देखो केंद्र ने अतिरिक्त महानिदेशक एस परमेश्वर को भारतीय तटरक्षक बल का नया प्रमुख नियुक्त किया है। पूर्व महा-, महानिदेशक राकेश पाल के निधन के बाद परमेश यह पद संभालेंगे। भारतीय तटरक्षक बल की बात करें तो मुख्यालय नई दिल्ली में, स्थापना 1 फरवरी 1970 को की गई थी। भारतीय तटरक्षक स्थापना दिवस 1 फरवरी को मनाया जाता है। इसका आदर्श वाक्य वयम रक्ष, रक्षमा। अब देखिए और भी हम थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं कि डीजी परमेश्वर शिवमणि, इनका पूरा नाम है डीजी परमेश्वर शिवमणि को भारतीय तटरक्षक बल का 26 बार डीजी नियुक्त किया गया है। और भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना 1 फरवरी 1977 को एफ रुस्तमजी समिति की सिफारिश पर की गई थी, है ना। और हाल ही में देखिए आप भारतीय तटरक्षक बल भारतीय रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है और भारतीय तटरक्षक बल के पहले जो महानिदेशक थे वो थे आपके 22 एडमिरल बी ए कामत, ये आपके पहले इसके महानिदेशक थे। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में नौसेना में director general of medical services का पद किसने संभाला है? तो इसका इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी कविता साय। तो कविता साय को हाल ही में नौसेना में डीजीएमएस बनाया गया। ओके, अब बात करते हैं हम अनामिका राजीव की। तो अनामिका राजीव ये आपका नेवी में में आपका हेलीकॉप्टर पायलट, जो फर्स्ट हेलीकॉप्टर पायलट है ये आपका अनामिका, इनका नाम है। देखिए ये नेवी में आपकी फर्स्ट हेलीकॉप्टर पायलट है, इनका नाम है अनामिका राजीव। ओके, अब भावना कांत की बात करें तो ये आपकी एयरफोर्स की पहली महिला पायलट है जिन्होंने आपका सुखोई थर्टी एम के आई उड़ाया था। ओके, है ना। अब चलते हैं सिर को फैक्ट पे। तो देखिए आप सर्जन वाइस एडमिरल कविता साय ने नौसेना में director general of medical service का पद संभाला है। सा, साहे इससे पहले सेना के मेडिकल कोर में कर्नल कमांडेंट के पद पर पहुँचने वाली पहली महिला ऑफिसर बन चुकी है। कविता साय को 2024 में सेना पदक और 2018 में विशिष्ट सेवा पद से सम्मानित किया जा चुका है। ओके, देखिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में मुंबई इंडियंस का मुख्य कोच फिर से किसको नियुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी महेला जयवर्धने। इनको हाल ही में मुंबई इंडियंस का नया कोच बनाया गया है। अब बात कर लेते हैं हम राहुल द्रविड़ की। तो आपको पता है कि राजस्थान रॉयल्स का जो कोच हैं वो आपके राहुल द्रविड़ हैं। और दिनेश कार्तिक की बात करें तो ये आपके रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के आपके कोच हैं। अच्छा, और अब अजिंक्य अजिंक्य नाइक की बात करें तो ये मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष हैं। ओके, अब देखिए इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देखते हैं। तो मुंबई इंडियंस ने आगामी सत्र के लिए महेला जयवर्धने को दक्षिण अफ्रीका के मार्क बाउचर की जगह फिर से अपना मुख्य कोच नियुक्त किया है। जयवर्धने ने इससे पहले 2017 से 2022 तक मुंबई इंडियंस के मुख्य कोच के रूप में काम किया है। Mumbai Mumbai Indians Indians Premier League IPL की पाँच बार की चैंपियंस है, मतलब इसने आईपीएल पाँच बार जीत चुकी है। उसने विश्व भर में विभिन्न लीगों में कुल दस खिताब जीते। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है? तो उसका राइट आंसर होगा आपका उड़ीसा। इसमें पहले नंबर पर कौन सा रहा? उड़ीसा रहा। ओके, अब चलते हैं इस रिलेटेड कुछ फैक्ट पे। तो देखो उड़ीसा ने पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार जीता है। पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 के विजेताओं के नामों की घोषणा केंद्र के केंद्रीय जल शक्ति मंत्री चंद्रकांत रघुनाथन पाटिल ने की है। विभिन्न श्रेणियों में पुरस्कारों के विजेता को 22 अक्टूबर 2024 को नई दिल्ली में आयोजित एक समारोह में सम्मानित किया जाएगा। पुरस्कार समारोह की अध्यक्षता राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा की जाएगी। तो देखिए सर्वोत्तम श्रेणी में पहले नंबर पर रहा उड़ीसा, दूसरे नंबर पर रहा उत्तर प्रदेश और थर्ड नंबर पर रहा पुदुचेरी और गुजरात संयुक्त रूप से। ओके, अब देखिए उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी है, राज्यपाल आपके रघुवर दास है, नेशनल पार्क भीतरकनिका है और सिमलीपाल आपका यहीं पर बहुत इंपॉर्टेंट है। झील आपके चिल्का झील आपकी उड़ीसा में ही बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है ये, है ना, बहुत बार आ चुका है। इससे रिलेटेड करंट अफेयर देखें तो इसको हम पिछली वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं, तो एक बार आप इसको भी पूरा रीड करें। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व छात्र दिवस कब मनाया गया? तो विश्व छात्र दिवस हर साल आपका 15 अक्टूबर के दिन मनाया जाता है। ओके, अब हम इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देखते हैं। तो देखिए विश्व छात्र दिवस हर साल 15 अक्टूबर को मनाया जाता है, जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति और महान वैज्ञानिक डॉक्टर एपीजे कलाम के जन्मदिन के अवसर के रूप में मनाया जाता है। डॉक्टर कलाम को उनकी अद्वितीय सोच, छात्रों के प्रति समर्पण और शिक्षा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए ये दिया जाता है। इसकी थीम थी जो कि इंपॉर्टेंट है, छात्रों के भविष्य के लिए समग्र शिक्षा, ये आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हाल ही में हॉकी इंडिया लीग की नीलामी में सबसे महँगे खिलाड़ी कौन बने? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। तो इसका राइट आंसर होगा आपका हरमनप्रीत सिंह। हरमन हरमनप्रीत सिंह है जो कि सबसे महँगे खिलाड़ी बने हुए हैं। ओके, अब इससे रिलेटेड हम कुछ फैक्ट देखते हैं। तो हॉकी इंडिया लीग की नीलामी के पहले दिन भारतीय कप्तान हरमनप्रीत सिंह सबसे अधिक बिकने वाले खिलाड़ी रहे हैं। उन्हें उन्हें सौरमा हॉकी क्लब ने 78 लाख रुपए में खरीदा है। तो इस, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। अभिषेक दूसरे सबसे महँगे खिलाड़ी हैं जिन्हें सराची राण बंगाल टाइगर्स ने 72 लाख रुपए में खरीदा है। ओके, हार्दिक सिंह को यूपी रुद्रास ने 70 लाख रुपए में खरीदा है। और हॉकी इंडिया लीग 28 दिसंबर 2024 से शुरू हो रहा है, जो कि 28 दिसंबर 2024 से आपका स्टार्ट हो रहा है। ओके, देखिए हमने पिछली क्लास में आपसे पूछा था कि किस राज्य ने छात्राओं के लिए निजुत मोइना छात्रवृत्ति योजना शुरू की थी, तो इसका राइट आंसर था असम। असम ने इस योजना को शुरू किया था। और आज का जो क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे जो रहने वाला है ये है कि के सैयद 5 साल के कार्यकाल के लिए किस देश के दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए, तो इसका आंसर आपको हमारे साथ कमेंट में जरूर शेयर करना है। ओके, तो आज के लिए हमारा जो भी करंट अफेयर था वो हमारा कंप्लीट हुआ। अब मिलते हैं हम ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए थैंक यू, टेक केयर. और जो भी स्टूडेंटों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करके रखें ताकि ऐसी नोटिफिकेशन आपके पास डेली पहुँचते रहे। ओके, मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए thank you, take care, bye.